दोस्तों ये है मेरे पास में Jupiter BS6, इसका हो गया है fuel pump ख़राब। मैंने इसमें करंट चेक किया है दोस्तों, करंट दोनों वायर में इसकी आ रहा है। चाबी आप देख सकते हो, मैं चाबी को ऑन करता हूँ। दो वायर इसके अंदर लगी हुई होती है, दोनों वायर में इसकी करंट रहता है चाबी ऑन करने पे। आप देख सकते हो फ्यूल नहीं उठा रहा है। अब मैं इसका करंट आपको दिखाता हूँ किस तरीके से इसका करंट चेक करना है। ये ब्लैक वाली जिसे हम अर्थ की तार समझते हैं, उसमें मैंने तार बांधी हुई है। मैं इसमें आपको करंट चेक करके इसका दिखाता हूँ। ये देखिएगा आप, इसमें करंट आ रहा है। और अब मैं आपको सॉकेट निकाल के दूसरे वाली तार में करंट चेक करके दिखाऊंगा। ये हमारा सॉकेट है, इसमें एक गुलाबी वायर होती है, एक ब्लैक में वाइट पट्टी होती है। और ये जो हमारी गुलाबी वाली वायर है, ये हमारी वायर इश्यू से आ रही है। इश्यू जो हमारा कार्बेटर के पास में लगा हुआ है, ये वाला इश्यू जिसने मैकेनिकों का दिमाग ख़राब किया हुआ है, इस इश्यू से ये वायर आ रही है। इसमें भी मैं करंट चेक करके दिखाता हूँ। और इस गाड़ी में मुझे 100% टैब लगानी पड़ेगी क्योंकि पंप किसी और company का है और मैं दूसरी company का पंप इसमें लगाऊंगा। तो ये देखिएगा आप, मैं चाबी को ऑन करता हूँ, इसमें भी मैं आपको करंट दिखाता हूँ। ये देखिएगा आप, इसमें भी पूरा करंट आ रहा है, हाई फाई करंट आ रहा है। इस गाड़ी में मुझे ride scan tool ज़रूर लगाना पड़ेगा पड़ेगा जो TVS company ने दिया है BS6 गाड़ियों के लिए। वीडियो पे बने रहे दोस्तों, पूरी वीडियो देखें। ये देखें पंप ये है कॉन्टिनेंटल company का, आप इसका आकार देख लीजिएगा, मैंने खोल लिया है इसको। इसमें जो लगा हुआ था कॉन्टिनेंटल company का पंप लगा हुआ है और इनमें ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, ख़राब हो रहे हैं, मतलब किसी किसी स्कूटर के ख़राब हो रहे हैं। चार पिन इसमें लगी हुई हैं लेकिन दो ही तार इसकी काम करती है, मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था आपको। और मैं अब बताता हूँ इसके इस रिंग के बारे में आपको। ये रिंग आप जब भी खोले fuel pump को, फ़िल्टर इसका चेंज करे या साफ़ करे, ये वाला फ़िल्टर 24,000 किलोमीटर पे इसको चेंज करना है या साफ़ करना है, तो उस रिंग को आपको 100% लगा हुआ होना चाहिए, ये चेक करना है आपको। और फ़िल्टर 100% 24,000 किलोमीटर पे आप चेंज कर दे। अब मैं इसमें प्रिकॉल का पंप आपको दिखाता हूँ किस प्रकार का होता है। यह हमारा कॉन्टिनेंटल company का पंप है जो ख़राब हो गया है।
इसका आकार देखिए किस तरीके से बना हुआ है। और ये हमारा दूसरे वाला प्रिकॉल कंपनी का पंप है। इसमें मैं प्रिकॉल कंपनी का पंप लगाऊंगा और TVS के ride scan tool से इसको scan करना पड़ेगा, इसके इश्यू को, तब जाके ये तेल उठाएगा। इसमें जो इश्यू में फिटिंग की हुई है वो कॉन्टिनेंटल कंपनी का है। ये देख सकते हो आप, कॉन्टिनेंटल कंपनी का रखा हुआ है। मैंने प्रिकॉल का लगा दिया है, टैब इसमें लगा दी है मैंने गाड़ी में। वीडियो बनाने वाला अकेला हूँ, जल्दी मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो देख सकते हो आप, ये टैब लगा हुआ है, कनेक्टर लगा हुआ है टैब का। ये ride scan tool होता है TVS company का, जो पूरी बाइक को scan करता है, ऑल बाइक को TVS की। ये हमारी टैब होती है, ये टैब मैंने लगा ली है, कनेक्ट कर ली है, वाईफाई से कनेक्ट की जाती है। एक कोड होता है, जो डीलर कोड होता है वो डाला जाता है इसमें। और हमारा fuel pump लगाने के लिए ईमेल आईडी डाली जाती है, किलोमीटर डाला जाता है। अब ये यहाँ पे स्टार्ट मांग रहा है, मैंने सब कुछ इसमें डाल चुका हूँ मैं, लेकिन मैं फिर भी आपको हल्का सा पहले बैक करके एक चीज़ दिखाता हूँ। ये देख सकते हो आप, यहाँ कॉन्टिनेंटल लिखा हुआ है, प्रिकॉल लिखा हुआ है। पहले से जो इसमें सेटिंग थी कॉन्टिनेंटल की थी, लेकिन मुझे प्रिकॉल की सेटिंग करनी है इसमें, तभी तेल उठाएगा ये। अब मैंने प्रिकॉल की सेटिंग कर दी है, वीडियो थोड़ी कट करनी पड़ी मुझे। आप देख सकते हो रिफ़्रेशिंग हो रही है। तीन लाइनें जब तक कंप्लीट नहीं होगी तब तक ये तेल नहीं उठाएगा। और 100% याद रहे, चाबी ऑन होनी चाहिए टैब लगे हुए। चाबी हमारी ऑन है इस समय, फ्यूल नहीं उठा रहा है जब तक रिफ़्रेश नहीं होगी, पूरी कंप्लीट वायरिंग इसकी रिफ़्रेश नहीं होगी, हमारा एसयू रिफ़्रेश नहीं होगा, जो कार्बोरेटर के अंदर लगा हुआ है हमारा एसयू, जिसमें कॉन्टिनेंटल की सेटिंग हुई हुई है, जब तक वो पूरा कंप्लीट रिफ़्रेश नहीं होगा तब तक ये fuel pump फ्यूल नहीं उठाएगा। तो याद रहे दोस्तों, अगर आप आफ्टर मार्केट काम कर रहे हो तो आप जिस company का पंप निकालोगे उसी company का पंप लगाओ, अगर आपके पास में ride scan tool नहीं है TVS company का, तो बेहतर रहेगा आपके लिए कि उसी company का पंप लगाए आप। अदर company चेंज करोगे तो रिफ़्रेशिंग के लिए टूल की ज़रूरत पड़ेगी और वो हमारे पास होगा नहीं। आपको लगेगा कि फ्यूल ख-, फ्यूल गेज या मीटर ख़राब है हमारा, फ्यूल नहीं उठा रहा है, लेकिन वो रिफ़्रेशिंग मांगता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि तीन लाइन पूरी होने पे, रिफ़्रेश होने पे ये कैसे फ्यूल उठाता है।
पूरा प्रोसेस समझने के लिए वीडियो को एंड तक देखना ज़रूरी है आपका, इसलिए वीडियो को बीच में कट ना करें, पूरा वीडियो चालू रखें।
एक तरह से देखें तो अच्छी बात भी है और मैकेनिकों के लिए देखें तो बहुत मुसीबत वाली बात हो गई, टेंशन वाली बात हो गई है दोस्तों। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में, अगली वीडियो में दिखाऊंगा फिर से टैब का। इश्यू हमारा रिफ़्रेश हो रहा है इस समय। वीडियो में कोई गलती हुई हो तो उसको माफ़ करें दोस्तों। ये इश्यू है और यही हमारा इस समय रिफ़्रेशिंग में चल रहा है। ऑयल फ्यूल नहीं उठाएगा जब तक तीनों लाइन ये कंप्लीट नहीं होगी। कंप्लीट होने वाली है। मैं आपको फिर दिखलाता हूँ कि किस तरीके से ये फ्यूल उठाता है। फिर ये देख सकते हो आप, कंप्लीट होने में कुछ ही सेकंड है। कंप्लीट होते ही तुरंत फ्यूल उठाने लगेगा। ये कंप्लीट हो गया है हमारा। अब मैं इसकी चाबी ऑफ़ करके ऑन करता हूँ और दिखाता हूँ आपको। ये देखिएगा, चाबी को मैं ऑन करता हूँ, ये फ्यूल उसने उठा दिया है। टैब के लिए आप मुझे कमेंट करें, पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा दोबारा से।